तो भाई लोग, Quantum Physics एक ऐसा शब्द है जिसे सुनकर कई लोगों के पसीने छूटने लगते हैं, क्योंकि उनका मानना होता है कि यह विषय हमारी समझ से परे है। परंतु यह कोई कठिन विषय नहीं है, बस थोड़ा सा अजीब है। अगर आपने जान लिया कि Quantum Physics क्या है तो आपकी इसमें रुचि और ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो फिर चलिए आज मैं आपको बताता हूँ Quantum Physics की इस अद्भुत दुनिया के बारे में। आपने अणु, परमाणु, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन जैसे शब्द तो सुने ही होंगे। यह सारी चीज़ें बहुत ही छोटी होती हैं और बहुत ही ज़्यादा सूक्ष्म होती हैं। बीसवीं सदी तक यह माना जाता था कि ब्रह्मांड की अगर कोई सबसे छोटी चीज़ है तो वह है परमाणु, और इसी से सब कुछ बना हुआ है। लेकिन साल 1990 में मैक्स प्लांक नाम के वैज्ञानिक ने ब्लैक बॉडी रेडिएशन का प्रयोग किया। इस प्रयोग में प्लांक को एक अजीब चीज़ दिखी। उस समय यही माना जाता था कि प्रकाश सिर्फ तरंग से मिलकर बना होता है, लेकिन प्लांक ने देखा कि प्रकाश के प्रयोग में एक कण की तरह बर्ताव कर रहा है। उसी प्रयोग से प्लांक ने अनुमान निकाला कि प्रकाश पूरी तरह से ऊर्जा का ना बना होकर छोटे-छोटे ऊर्जा के भाग से बना हुआ है, जिसे उन्होंने क्वांटा नाम दिया। बस यहीं से शुरू हुआ Quantum Physics. इसके बाद कई वैज्ञानिकों ने Quantum Physics में भाग लिया और कई खोजें की। इन खोजों में प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन भी थे। ये परमाणु के अंदर पाए गए, जिससे यह साबित हो गया कि पदार्थ की कोई सबसे छोटी चीज परमाणु नहीं बल्कि यह कण है। फिर आगे समय के साथ कई ऐसे सूक्ष्म कणों की खोज हुई जिसे न्यूट्रॉन, पॉजिट्रॉन और फोटॉन कहा जाता है। अब तक इस तरह के कई क्वांटम कणों की खोज हुई तो उन पर रिसर्च होने लगी। रिसर्च करने पर यह पता चला कि सूक्ष्म कण अजीब तरह से व्यवहार करते हैं। इतने छोटे स्तर पर भौतिक विज्ञान के सामान्य नियम काम नहीं करते। इन कणों की शुरुआत नए सिद्धांतों से होनी चाहिए, इसीलिए इनका एक अलग मॉडल बनाया गया जिसे स्टैंडर्ड मॉडल कहते हैं। तो बस परमाणु के बाद इन्हीं सूक्ष्म कणों की दुनिया को Quantum Physics कहा जाता है। तो आप समझ ही गए होंगे Quantum Physics भौतिक विज्ञान की एक शाखा है जिसे Quantum Theory के आधार पर सूक्ष्म कणों को अभ्यास किया जाता है। चलिए आप जानते हैं Quantum Theory के बारे में। विज्ञान की इन सूक्ष्म कणों की दुनिया में हमारे सामान्य दुनिया के नियम काम नहीं करते। इसी वजह से एक नई थ्योरी का सामने लाया गया जिसे क्वांटम फील्ड थ्योरी कहा जाता है। मान लीजिए कि आप कोई कार में अनजान जगह रख दिया गया है और आपको पता ना हो कि आप कहाँ हैं और आपकी कार कितनी गति से चल रही है, तो आप पहले क्या जानना चाहेंगे, जगह या कार की गति? लोग कहेंगे कि मैं दोनों जानना चाहता हूँ, लेकिन अगर ऐसा संभव ना हो, ऐसा क्यों? इसका जवाब भी Quantum Physics ही है। हमारी आम सी दुनिया में तो हम कहाँ हैं और हमारी गति क्या है वो दोनों एक साथ जान सकते हैं, लेकिन क्वांटम दुनिया में ऐसा नहीं हो सकता। क्वांटम कण में ऐसी शक्तियां होती हैं कि जब हम इन कणों की गति नापने जाते हैं तो उनकी जगह बदल जाती है, और जब जगह नापने जाते हैं तब गति। इसकी वजह है इनका अति सूक्ष्म होना। जब हम इनकी गति नापते हैं तब हमारी अड़चन से इनकी जगह बदल जाती है।
ठीक इसके विरुद्ध जब हम इनके स्थान को जानने का प्रयास करते हैं तो इनकी गति में खलेल पहुंचती है। कुल मिलाकर दोनों को एक साथ जानना असंभव है। इस सिद्धांत को ही हिंसेनबर्ग अनसर्टेनली प्रिंसिपल कहा जाता है। चलिए इसके बाद जानते हैं Quantum Entenglement के बारे में। यह शब्द तो आपने कहीं ना कहीं सुना ही होगा और अगर नहीं सुना है तो चलिए आज जान लीजिए। आप यह घटना देखिए, दो दोस्त हैं, रोहन और सोहन। यह दोनों पहले हाथ मिलाते हैं और फिर अपने अपने रास्ते चले जाते हैं। अब दोनों एक दूसरे से बहुत दूर हैं। तो अब मैं रोहन को गोल गोल घुमाता हूँ तो इसी वजह से सोहन भी गोल गोल घूमने लगता है। तो क्या ऐसा संभव है कि रोहन का असर सोहन पर हो? हमारे आम से जीवन में भले ही ऐसा ना होता हो, लेकिन Quantum Physics की बात करें तो ऐसा करने में वह सक्षम है। जब क्वांटम के कोई दो कण, मान लीजिए इलेक्ट्रॉन और फोटोन, एक दूसरे के संपर्क में आते हैं तो वो एक दूसरे से जुड़ जाते हैं। अब अगर इन दोनों कणों को एक दूसरे से अलग-अलग करते हैं तब भी वो एक दूसरे से जुड़े हुए रहते हैं, चाहे फिर दूरी कितनी भी हो। जब हम उनमें से किसी एक कण पर कोई बदलाव करते हैं तो वो बदलाव दूसरे कण पर भी होगा, भले ही दोनों कण की दूरी हजारों किलोमीटर ही क्यों ना हो। Quantum Physics की इस घटना का उपयोग करके एक फोटोन को 213 किलोमीटर दूर टेलीपोर्ट किया गया था। चलिए, आप इस स्टोरी को सुनकर काफ़ी ज़्यादा बोर हो गए होंगे, तो इसके लिए हम एक एक्सपेरिमेंट करते हैं जिसका नाम है Double Slit Experiment. इसमें एक गन रखी हुई है जिसमें से प्रकाश निकलता है और इनके बीच में एक टाट रखी हुई है जिसमें दो छेद हैं और एक बोर्ड रखा हुआ है जिस पर यह प्रकाश प्राप्त हो जाता है। अब मान लीजिए इन ट्राड में से प्रकाश तरंग के रूप में निकलता है और इन ट्राड और बोर्ड के बीच में एक व्यक्ति को खड़ा कर दिया गया है, लेकिन उसकी आंखें बंद हैं। जब इन ट्राड में से प्रकाश तरंग के रूप में निकलता है तो वह बोर्ड पर भी तरंग के रूप में प्राप्त होता है। लेकिन क्या हो कि प्रकाश जब इन ट्राड में से तरंग के रूप में निकले और जैसे ही उस व्यक्ति ने अपनी आंखें खोली, वह तरंग कण में परिवर्तित हो गई। लेकिन यह जादू कैसे हुआ, चलिए जानते हैं। जब उन प्रकाश की तरंगों ने देखा कि कोई मुझे देख रहा है तो वह वापस भूतकाल में वापस आए और वहां से कण के रूप में ट्राड में से निकले, जिससे यह संभव होता है कि क्वांटम लेवल पर प्रकाश के कण समय यात्रा कर सकते हैं। और जब यह क्वांटम कण समय यात्रा कर सकते हैं तो हम भी समय यात्रा कर सकते हैं, क्योंकि हम भी तो इन्हीं क्वांटम कणों से बने हुए हों। और इसके ऊपर कई डिस्कवरी होने लगी। अगर आपको उन डिस्कवरी के बारे में जानना हो तो नेक्स्ट वीडियो का वेट कीजिए। Thanks for watching. और अपना ओपिनियन कमेंट में जरूर शेयर कीजिए कि आप क्वांटम लेवल को किस हद तक समझ सके हैं।